Welcome to informative city. So hello guys, आज हम आपको कुछ रहस्यमय या कहें अद्भुत पेड़ पौधों से रूबरू कराएंगे। So let's get started. Number one, dragon tree. Dragon tree Yemen में पाया जाता है। कहते हैं कि इस पेड़ से खून की तरह लाल रंग का रस भी निकलता है और ये पेड़ बाकी पेड़ों के मुकाबले काफ़ी अजीब दिखता है। नंबर टू, बाओबैब ट्री। इसे हिंदी में गोरक्षी पेड़ भी कहते हैं। यह लगभग 11 मीटर चौड़ा और 30 मीटर लंबा भी होता है और इस बाओबैब ट्री में सिर्फ छः महीने ही पत्ते लगे रहते हैं। अफ्रीका में इसे द वर्ल्ड ट्री का खिताब भी मिल चुका है। तिफेती नाम के शहर के आसपास ये एक टीपॉट बाओबैब ट्री है। इसके तने से एक और तना भी निकला हुआ है, इसलिए इसे टीपॉट बाओबैब ट्री कहते हैं और यह 1200 साल पुराना है। विशेषज्ञों का मानना है कि इस पेड़ में एक लाख सत्रह हज़ार तीन सौ अड़तालीस लीटर पानी रखने की क्षमता है। इसी खासियत के कारण हमने इस पेड़ को इस लिस्ट में ऐड करा है। Number three, rainbow tree. सामान्य तौर पर इसे रेनबो इक्लिप्टस मैंडनाओ गम या रेनबो गम भी कहते हैं। यह सात रंगों से रंगा होता है और इसका ऐसे दिखने का कारण आज भी एक रहस्य बना हुआ है। नंबर फोर, जबुतिकाबा। यह साउथ अमेरिका में पाया जाता है। यह पेड़ इसलिए भी अजीब है क्योंकि इसके फल शाखा में नहीं उगते, इसके फल तने में उगते हैं और इसके फल काफ़ी बड़ी मात्रा में खाए भी जाते हैं। नंबर फाइव, ब्लडवुड ट्री। यह भी साउथ अफ्रीका में पाया जाता है। इन पेड़ों की खासियत ये है कि इनको काटने पर एक खून जैसा रस निकलता है। इस अद्भुत नज़ारे को देखने के लिए वहाँ कई टूरिस्ट भी जाते हैं। यदि इसकी कोई डाली भी टूट जाए तो उससे खून जैसा रंग निकलना चालू हो जाता है। वहाँ के स्थानीय लोगों का कहना है कि इंसान के खून में जो बीमारी होती है वो इस पेड़ के खून से ठीक हो सकती है। Number six, wisteria tree. Wisteria tree Japan में पाया जाता है, जो कि तकरीबन डेढ़ सौ साल पुराना है और इससे दुनिया के सबसे खूबसूरत पेड़ों में भी गिना जाता है। सो, अगर आपने यहाँ तक ये वीडियो देख लिया है तो हमारी वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो, वीडियो को शेयर करो। प्लीज़ हमारे थोड़े सब्सक्राइबर गेन करने हैं बिकॉज हमें थोड़ा स्टार्टिंग में सपोर्ट चाहिए। तो इस वीडियो को कर दो शेयर ख़तरनाक तरीके से, कतई जहर वाला, और थोड़ा सपोर्ट दिखा दो। बस स्टार्टिंग में यही मेरा मतलब बोलना है। हम दो लोग काम कर रहे हैं इसलिए थोड़ा टाइम लग जाता है कभी कभार वीडियो बनाने में। So thank you for watching, so bye.